हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 का science का सब्जेक्टिव का पार्ट थर्ड करने वाले हैं और ये पहले चैप्टर से हम लोग ये सबको देख रहे हैं जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो सवाल है आप लोगों का काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आएगा तो कम से कम पाँच नंबर आपको देकर जाएगा, तो इसलिए इसको अच्छे से कर लीजिएगा। कह रहा है कि संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि इसका आंसर में कहा गया है कि वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दोनों और प्रत्येक तत्व के परमाणु बराबर होते हैं संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। रासायनिक समीकरण को संतुलित करना आवश्यक होता है क्योंकि द्रव्यमान संरक्षण के नियमानुसार द्रव्यमान ना बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। इसलिए रासायनिक समीकरण रासायनिक अभिक्रिया में प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की कुल संख्या दोनों तरफ बराबर होनी चाहिए। इसलिए एक रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्या होता है, आवश्यक होता है। अगला सवाल देखिए आप लोगों को क्वेश्चन नंबर चार में, तो आपको ऐसा नहीं है कि दोनों एक साथ दे देगा, आपको एग्जाम में अलग-अलग भी दिया जा सकता है। हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछा जाए संक्षारण किसे कहते हैं, हो सकता है आपसे ये भी पूछ लिया जाए कि विकृत गंधिता किसे कहते हैं, तो अलग-अलग भी एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेता है, ठीक है। तो देखिए संक्षारण का यहाँ पे दिया गया, जब कोई धातु आर्द्रता अम्ल आदि के संपर्क में आती है और उसके ऊपर ऑक्साइड की परत जम जाती है, जैसे कोई जंग जम जाता है, जंग लग जाएगा लोहे के ऊपर, तो और धीरे धीरे ये क्षरित होने लगती है। जब कोई जंग लग जाता है तो वो क्या होता है, धीरे धीरे गलने लगता है। इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, संक्षारण। यानी संक्षारण का मतलब हो गया धीरे धीरे नष्ट हो जाना। बात समझ में आया कि नहीं। उसके बाद देखिए आपका जैसे लोहे के ऊपर जंग लगना, चांदी के ऊपर काली परत का आना, तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना आदि संक्षारण के क्या हैं, उदाहरण है, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे अगर विकृत गंधिता किसे कहते हैं, तो तेल तथा वसा युक्त खाद्य पदार्थों का जब वायु में उपस्थिति के उपस्थित ऑक्सीजन से अभिक्रिया करते हैं तो उपचयन के फलस्वरूप उनके स्वाद और गंध विकृत हो जाते हैं। यह प्रक्रिया विकृत गंधिता कहलाती है। उदाहरण, खुले में रखने पर समोसे का स्वाद और गंध बिगड़ जाता है। बात समझ में आया? एक तरह का खट्टा हो जाना, खराब हो जाना। बात समझ में आया? चलिए नेक्स्ट सवाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए कि ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया का अर्थ का उदाहरण सहित आपको बताना है। तो देखिए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वो अभिक्रिया जिसमें उत्पाद के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होता है, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। सिंपल है, कर लीजिएगा। और एग्जाम्पल तो ये छोटा छोटा एग्जाम्पल इसको अच्छे से आप लोग रट लीजिएगा, ठीक है ना। बात समझ में आया कि नहीं? देख लीजिएगा, मीथेन का ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराया, कार्बन डाइऑक्साइड और जल बन गया, ठीक है। इस तरह से आप लोग याद कर लीजिएगा। उसके बाद कह रहे हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया वो अभिक्रिया होती है जिसमें अभिकारकों, ठीक है, अभिकारकों को तोड़ने के लिए ऊष्मा या अन्य किसी प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसे ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे ए जी सी एल को तोड़ा गया सूर्य की रोशनी में तो ए जी बना और क्लोर, क्लोरीन अलग निकल के चला गया, ठीक है। तो इस तरह से इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऊष्माशोषी। जिसमें ऑक्सी जिसमें मतलब कि ऊष्मा की हीट की ज़रूरत पड़ेगी तो ऊष्माशोषी हो गया, ठीक है, क्योंकि ऊष्मा को वो सोख रहा है, ठीक है। आज इसमें ना मतलब कि जो जिसको जिस अभिक्रिया में ऊष्मा निकल रहा है तो ऊष्माक्षेपी हो जाएगा, ठीक है।
ये वाला सवाल भी कई बार बोर्ड एग्जाम में देखिएगा आपका पूछा गया सवाल है, प्रीवियस ईयर में आपको मिल जाएगा कि तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों जा, किया जाता है, क्यों किया जाता है। तो तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से इसलिए प्रभावित किया जाता है क्योंकि ये पदार्थ ऑक्सीजन के साथ उपचयन अभिक्रिया करते हैं तथा इससे उनके स्वाद और गंध बदल जाते हैं। नाइट्रोजन एवं प्रतिकारक ऑक्सीकारक है जो इन पदार्थों को उपचयन से बचाता है, अतः तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों का विकृत गंधता नहीं होती है। इस तरह तेल और वसायुक्त पदार्थ खराब नहीं होता है, ठीक है, इसलिए इसको किया जाता है, इसको याद कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर जो ये सवाल है ना, इसको समझ के याद कीजिएगा। कह रहा है कि यहाँ पे ऑक्सीजन के योग एवं ह्रास के आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए, प्रत्येक के लिए उदाहरण भी देना है। देखिए ऑक्सीजन का योग होना है या फिर ह्रास होना है, तो उपचयन बताना है और अपचयन बताना है। तो देखिए उपचयन को पहले समझिए। कह रहा है कि किसी अभिक्रिया में ऑक्सीजन की वृद्धि उपचयन कहलाता है। जब कोई अभिक्रिया होगा और उसमें ऑक्सीजन बढ़ेगा तो उसको क्या बोलेंगे, उपचयन बोलेंगे, ठीक है, बात समझ में आया कि नहीं। तो यहाँ पे आप देखो एक उदाहरण में कार्बन में ऑक्सीजन जुट रहा है तो क्या बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड। कॉपर में ऑक्सीजन जुटा तो सी यू ओ, तो यानी जुटना तो बढ़ना, ठीक है। अब आइए अपचयन में, अपचयन में क्या बोला है, अपचयन जब अभिक्रिया में ऑक्सीजन का ह्रास हो यानी ऑक्सीजन निकल के भाग जाएगा तो इसे अपचयन कहेंगे। जैसे कि सी ओ टू में पहले से ऑक्सीजन था, हाइड्रोजन है, ठीक है, तो यह इससे टूटा, क्या बन गया, सी ओ बन गया और एच टू ओ बन गया, यानी कि टूट टूट के इधर उधर चला गया, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे देखोगे सी ओ पहले से था लेकिन हाइड्रोजन के आने से क्या हो गया, जल अलग निकल गया, कॉपर अलग निकल गया, यानी ऑक्सीजन का ह्रास हो गया, ठीक है ना। बात समझ में आया कि नहीं। चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.